देखिए, जिस मकसद से शकुंता डॉक्टर शकुंतला मिश्रा यूनिवर्सिटी बनी है, जो बच्चे बार बार हमारे यहाँ आ रहे हैं, धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, इनके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, जिस तरह के विद्यालयों से, यूनिवर्सिटी से बच्चों के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है, ऐसा प्रतीत होता है कि वहाँ जिस मकसद से यूनिवर्सिटी खोली गई है उस मकसद वहाँ बच्चों का पूरा नहीं हो रहा है। कुछ ऐसे लोग वहाँ हैं जो अपना स्वार्थ तो सिद्ध कर ले रहे हैं, लेकिन जिस मकसद से यूनिवर्सिटी खुली है उन बच्चों के साथ अन्याय हो रहा है, जिसका अभी उन लोगों ने कुछ वीडियो भी दिखाया है मारपीट का, उन लोगों ने अपने जो चोट लगी है उसको भी दिखाया, अखबारों में भी आज समाचार है। कल इन लोगों को दौड़ा दौड़ा करके बच्चों को मारा पीटा गया है और इनके इनके मोबाइल छीन लिए गए, इनके मोबाइल तोड़े गए हैं और इनके इनकी जो सुविधाएं हैं, इनका कहना है, अभी जो उन्होंने पत्र दिया, कल भी मुझे इन लोगों ने रात को आकर के मुझे करीब ग्यारह बजे पत्र दिया था, पूरी स्थिति को अवगत कराया। जो पत्र में इनका क्लेम है कि जो सुविधाएं सरकार की तरफ से भारत सरकार दे रही है वो सुविधाएं हम लोगों को नहीं मिल रही हैं। जब उसको लेने के लिए हम लोग कोई बात कर रहे हैं तो हम लोगों को मारा पीटा जाता है और शांत कराया जाता है और धमकी दी जाती है कि तुमको जेल बंद करा देंगे, तुम लोगों को यहाँ से निकाल देंगे, इस तरह की धमकी दी जा रही है। आज आपके सामने पच्चीसों बच्चे यहाँ आए हुए थे जो अपने दुख दर्द को लेकर के घूम रहे हैं। इनके सुनने वाला आज देख रहे हैं तो कई दिन से घूम रहे हैं, इनकी बात सुनने के लिए थाने जा रहे हैं तो मार खा रहे हैं, दरोगा के यहाँ जा रहे हैं वहाँ मार खा रहे हैं, जा चारों तरफ भटक रहे हैं तो भटकते भटकते हमारे यहाँ आए हैं। चूँकि मेरा विभाग है, मैं दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग का मिनिस्टर हूँ, तो इन लोगों को लगा कि वहाँ जाएंगे तो न्याय मिलेगा।